अब यहाँ पे दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है कि जब मैं पेमेंट में मान लीजिए मैंने पेमेंट करनी है तो अभी आप देखोगे कि मैं एक पेमेंट कर चुका हूँ। पेमेंट में जाएंगे, 17 जो ऑब्जेक्ट है वो किसके लिए है, feelfreetocode एक ऑब्जेक्ट है, सॉरी एक यूज़र है। इस यूज़र ने क्या किया है कि जो एक्सप्रेस जे एस मोंगो डी बी के लिए कोर्स जो है परचेज कर लिया। अब उसने जब कर लिया परचेज तो फिर मैं अगेन क्यों कर रहा हूँ पेमेंट। तो अगर मैं एक्सप्रेस जे एस में फिर से करता हूँ इनरोल नाउ, मैंने कहा कंटिन्यू टू पेमेंट, तो पेमेंट फिर से इनिशियलाइज हो रहा है। तो ये जो पेमेंट इनिशियलाइज हो रहा है इसको नहीं होना चाहिए, यहाँ पे पॉपअप दिखाना चाहिए कि आप जो है पेमेंट नहीं कर सकते, है ना। तो ये हम कब करेंगे, जब हम कंटिन्यू टू पेमेंट कर रहे हैं, हम चेक करेंगे कि जो यूज़र कोर्स जो हमारा टेबल है उसके अंदर पहले से ये यूज़र इस कोर्स के साथ है क्या। अगर वो है तो हम यहाँ पे एक पॉपअप दिखा सकते हैं। सिंप्लिसिटी के लिए मैं यहाँ पे एक अलर्ट दिखाऊंगा कि आप पेमेंट नहीं कर सकते। ओके, तो चलते हैं इसको टेस्ट कर लेते हैं। कहाँ जाएंगे, सबसे पहले वी एस कोड में जाएंगे, उस फंक्शन के पास जाएंगे जहाँ पे हमने कंटिन्यू टू पेमेंट को हैंडल किया है। तो जो चेकआउट पेज है हमारा, यहाँ पे हमने हैंडल किया, ये रहा चेकआउट पेज। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, कोर्स का जो स्लग है उसकी हेल्प से हमने कोर्स को एक्सेस किया। यूज़र अभी यहाँ पे नन है, फिर मैंने यूज़र को एक्सेस किया है, अगर वो ऑथेंटिकेटेड है तो मैंने यूज़र यहाँ पे एक्सेस किया। ना मैंने एक्शन चेक किया, एक्शन क्या चेक किया, जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो एक्शन होता है क्रिएट पेमेंट। अगर ये एक्शन क्रिएट पेमेंट है तो उस केस में मुझे यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे मैंने जो पेमेंट है वो यहाँ पे इनिशियलाइज किया और फिर मैंने पेमेंट को क्रिएट कर लिया। ओके, तो जब मैंने यहाँ पे पेमेंट क्रिएट किया है, जब क्रिएट पेमेंट कर रहा हूँ उसके पहले मैं यहाँ पे चेक करना चाहता हूँ क्या ये यूज़र पहले से इसमें आ, इनरोल हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो उसको मैं कैसे करूँगा, तो यूज़र कोर्स जो हमारे पास ऑब्जेक्ट है उसके अंदर वो यूज़र और वो कोर्स मैप होगा अगर कोई ऑब्जेक्ट वहाँ पे होगा तो। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक ट्राई और एक्सेप्ट का यूज़ करूँगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा यूज़र कोर्स। तो यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल बनाया, मैंने लिखा यूज़र अंडरस्कोर कोर्स, इसका मतलब है सब्सक्रिप्शन ऑब्जेक्ट को मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया। ना मैं यहाँ पे कहूँगा यूज़र कोर्स डॉट, मैंने यहाँ पर कहा objects dot objects dot get. तो एक सिंगल ऑब्जेक्ट मुझे चाहिए क्योंकि उससे एक ही ऑब्जेक्ट मुझे मिलने वाला है। एक यूजर एक ही बार उसने सब्सक्रिप्शन लिया है, बार बार तो करेगा नहीं, तो एक ऑब्जेक्ट मुझे मिलेगा। तो यहाँ पे मुझे वो यूजर पास करना है, तो मैंने कहा user is equal to user, और जो कोर्स ऑब्जेक्ट है वो मैं यहाँ पे पास करूँगा, मैंने कहा course is equal to course. तो अगर मुझे एक ऑब्जेक्ट मिल गया तो इसका मतलब ये है कि आप पहले से इनरोल्ड हो इस कोर्स में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या कहूँगा, जस्ट मैं यहाँ से इसको रिटर्न करना चाहता हूँ, लेकिन अगर कोई यहाँ पे एरर वगैरह आता है तो यहाँ पे मैंने लिखा एक्सेप्ट। अगर कोई एरर आता है इसका मतलब ये है कि आप उसमें इनरोल नहीं हो, और अगर इनरोल नहीं हो तो मुझे यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आगे बढ़ जाओ, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे हमको कुछ हैंडल वगैरह नहीं करना। अगर कोई एरर आया इसका मतलब ये कि हम यहाँ पे आगे आपका जो चेकआउट प्रोसेस है वो करेंगे। अगर कोई एरर नहीं आया मतलब कि यूजर कोर्स मिल गया, मिल गया, इसका मतलब ये है कि आप पहले से इनरोल हो। तो अगर इनरोल हो तो मैं फिर से सेम पेज दिखाऊंगा, लेकिन इस केस में यहाँ पे एक पॉपअप होगा कि आप पेमेंट नहीं कर सकते। सो, अगर यहाँ पे मुझे यूजर कोर्स मिल गया तो इसका मतलब ये है कि मुझे यहाँ पे एक एरर मैसेज शो करना है। तो यहाँ पे मैं एक ऑब्जेक्ट क्रिएट, एक, आ, एक यहाँ पे वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर लिखा एरर is equal to, हमने इसको कहा नन, स्टार्टिंग में नन है, और अगर यहाँ पे कोई एरर है तो एरर को मैं इसमें मैसेज यहाँ पे शो करूँगा। तो यहाँ पे मैंने लिखा error message is equal to ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा error message, error message is equal to मैंने एक लिखा, आ, you, you are already, you are already enrolled in this, in this course, okay. और इनरोल, इनरोल चीज़ और ये भी कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, एक मिनट, हाँ, आ, परफेक्ट, now save किया। एक चीज़ और कर सकते हैं क्या, जब हम ये वाला पेज दिखा रहे हैं उस टाइम पे जो कंटिन्यू पेमेंट का बटन है उसको हम हाइड कर दें अगर आप इनरोल हो तो, उसको हम बाद में देखेंगे, बहुत सारी कंडीशंस हो सकती है, तो पहले हम इसको हैंडल कर लेते हैं, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें, कोई एक चीज़ आप कर सकते हो, मैं सारी चीज़ें करके दिखाऊंगा। एक चीज़ और हम ये भी कर सकते हैं, जब हम होम पेज पे आते हैं तो यहाँ पर हम जो इनरोल नाउ का बटन है उसको हम हाइड कर देंगे, यहाँ पे कहेंगे स्टार्ट कोर्स, तो ये सारी चीज़ें करेंगे, बट अभी हम इसको, इसको ही चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एरर दिखा दूंगा, तो ये आया। क्या होता है इसमें हम कुछ फीचर्स ऐसे ऐड कर रहे हैं जो कुछ काम के नहीं है, लेकिन उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, आपको समझ में आएगा कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप कैसे कैसे तरीके से यहाँ पे हैंडल कर सकते हो। अब देखो अगर मैं होम पेज पे जाता हूँ, मैंने यहाँ पे स्टार्ट कोर्स का बटन लगा दिया, ठीक है, लगा दिया, लेकिन अगर आप यूआरएल में हिट करके चले जाते हो, ठीक है, बटन से नहीं गए, आपने यूआरएल एंटर प्रेस करके आए, तब तो ये पेज मिलेगा। तो यहाँ पे भी हमको हैंडल करना पड़ेगा, तो हर जगह हमको हैंडल करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, जब आप क्लिक करते हो उस केस में हम कैसे इसको रोक सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक एरर ऑब्जेक्ट ऐड करना चाहता हूँ, इसमें मैं एरर को यहाँ पे इंसर्ट करूँगा, परफेक्ट। तो ये जो कॉन्टेक्स्ट है मैंने उस पेज को पास कर दिया। नाउ चलते हैं checkout dot H T M L के अंदर, वहाँ पे क्या लिखा हुआ है देखते हैं। Checkout dot H T M L में आएंगे और यहाँ पे मैंने जावा स्क्रिप्ट ऐड किया है, तो ये रहा यहाँ पे स्क्रिप्ट। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जो मैंने पेमेंट इनिशियलाइज किया है ये मुझे कब करना है, जब कोई एरर नहीं है। तो यहाँ पे क्या लिखा, ऑर्डर is not none. अगर ऑर्डर नन नहीं है तो इसका मतलब ये है, ऑर्डर नन अगर नहीं है तो इसका मतलब ये है कि मुझे यहाँ पे पेमेंट क्रिएट करना है। तो चेकआउट डॉट पी वाई में आके देखो आप, ऑर्डर कब क्रिएट किया मैंने, ऑर्डर मैंने कब क्रिएट किया है, जब यहाँ पर ये वाला लाइन यहाँ पे चल गया तो, ठीक है। आ, बेसिकली अभी यहाँ पे एक दिक्कत है, क्या दिक्कत है, दिक्कत ये है कि यहाँ पे मैंने ट्राई में लिखा है एरर, और ये जो आगे का कोड है ये तो आगे चलेगा ही चलेगा, अगर आप एरर आई हो तो भी ये कोड चलने वाला है, तो एरर आ गई तो हमें ये वाला कोड नहीं चलाना है। तो इस केस में हम क्या करेंगे, यहाँ चेक करेंगे, अगर एरर नन नहीं है तो हम इसको चलाएंगे, ओके। तो यहाँ पे मैं क्या कर लेता हूँ, ये जो 31 से लेके ये वाला जो कोड है, है ना, ये 31 लाइन से लेके लास्ट तक का जो भी कोड है, जो पेमेंट क्रिएट कर रहा है, ये पेमेंट डॉट सेव वाला कोड, इसको मैं एक टैब प्रेस करके आगे लेके जाता हूँ, उसको मैं if condition के अंदर रखूंगा। कैसे करेंगे इफ के अंदर, यहाँ पे मैं क्या कंडीशन लगाऊंगा, तो यहाँ पे मैं कहूँगा if error is not none, error is not none, अगर, सॉरी एरर is none, अगर एरर नन है तो मुझे आगे जाना है और पेमेंट ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट करना है। ये हो गया, ठीक है। Now save किया, चलते हैं वापस। तो ऑर्डर यहाँ पे नन हो जाएगा, अगर एरर आई है तो ऑर्डर यहाँ पे नन होगा, अगर ऑर्डर नन नहीं है तो ये चलेगा, लेकिन ऑर्डर नन है तो ये नहीं चलेगा। तो मुझे अब यहाँ पे एक और कंडीशन लगानी है। दूसरा कंडीशन क्या रहेगा, अगर दूसरा कंडीशन क्या रहेगा, इफ ये आ गया, if error is not none, तो अगर एरर इज नॉट नन तो उस केस में मुझे यहाँ पे एक एरर बॉक्स दिखाना है। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ उसको एंड इफ, ये किया मैंने यहाँ पे एंड इफ, तो अगर एरर नन नहीं है तो मुझे एरर बॉक्स दिखाना, तो एक मैं स्क्रिप्ट का यूज़ करूंगा सिंपल, यहाँ पे ज़्यादा मॉडल वगैरह नहीं बना रहा हूँ मैं, ठीक है। सिंपली एक अलर्ट लगा दूंगा मैं यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे एक अलर्ट रन करना है, अलर्ट में मुझे क्या दिखाना है, अलर्ट में मैं दिखाऊंगा जो भी मैसेज था एरर मैसेज वो मुझे यहाँ पे दिखाना है। तो डबल कोट में हम यहाँ पे उस एरर को प्रिंट कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने एरर को प्रिंट कर दिया। प्लस ये जो अलर्ट है वो हम कब रन करना, विंडो के लोड होने पे। तो यहाँ पे मैं कहूँगा विंडो डॉट ऑन लोड, ये जावा स्क्रिप्ट लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, और उसको मैं एक फंक्शन असाइन करना चाहता हूँ। तो फंक्शन को मैं एक, एक एरो फंक्शन यहाँ पे क्रिएट कर दूंगा, बिना फंक्शन कीवर्ड के हम यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट कर सकते हैं। तो ये मैंने कर दिया, ओके। तो क्या होगा, जैसे विंडो लोड होगा ये अलर्ट दिखेगा, लेकिन कब, जब एरर नन नहीं होगा तब। ना चलते हैं वापस चेक करते हैं, पेज को किया रीलोड, कंटिन्यू टू पेमेंट, क्या आया, you are already enrolled in this course, okay perfect. Continue to payment, you are already enrolled in this course, सही है ना। होम पे चलते हैं, शो मोर पे चलते हैं, सॉरी इनरोल नाउ पे चलेंगे, django में कंटिन्यू किया, क्योंकि मैं django में इनरोल नहीं हूँ इसलिए पेमेंट इनिशिएट हो रहा है, सही है। तो प्रॉपर जो काम है अभी यहाँ पे चल रहा है। अभी हमको क्या करना है, पेमेंट वगैरह हो गया, कोर्स सब कुछ हो गया, इनरोल हो गया। अब हम अभी हमको क्या करना है, जो पेज है होम पेज, होम पेज में जो इनरोल नाउ का बटन है उसको हम हटा देंगे यहाँ से, ठीक है, क्योंकि हम इस कोर्स में इनरोल हो चुके हैं, तो उसको हम चेक करेंगे, ठीक है, देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कैसे करना है इसको।